ओम शान्ति तेईस जैनिवरी दो हजार इक्केस बाबा के महावाक्या मीठे बच्चे कदम कदम पर शिरीमत पर चलते रहो यह ब्रह्मा की मत है या शिव बाबा की इसमें मोंजो नहीं प्रश्ण अच्छी ब्रेन वाले बच्चे कौनसी गुहिया बात सहज ही समझ सकते हैं उत्तर ब्रह्मा बाबा समझा रहे हैं या शिव बाबा यह बात अच्छी ब्रेन वाले सहज ही समझ लेंगे कई तो इसमें ही मोंज जाते हैं बाबा कहते बच्चे बाब दादा दोनों इकठे हैं तुम मोंजो नहीं शिरीमत समझ कर चलते रहो ब्रह्मा की मत का रिस्पोंसिबल भी शिव बाबा है ओम शान्ति रूहानी बाब बच्चों को समझा रहे हैं तुम समझते हो हम भ्रामन ही रूहानी बाब को पहचानते हैं दुनिया में कोई भी मनुष्य मात्र रूहानी बाब जिसको गौड फादर वा परम पिता परमात्मा कहते हैं उनको जानते नहीं हैं जब वह रूहानी बाब आई तब ही रूहानी बच्चों को पहचान दें यह नौलिज ना सृस्टी के आदी में रहती ना सृस्टी के अंत में रहती अभी तुमको नौलिज मिली है यह है सृस्टी के अंत और आदी का संगम युग इस संगम युग को भी नहीं जानते तो बाप को कैसे जान सकेंगे कहते हैं हे पतित पावन आओ आकर पावन बनाओ परन्तु यह पता नहीं है कि पतित पावन कौन है और वह कब आएंगे बाप कहते हैं मैं जो हूँ जैसा हूँ मुझे कोई भी नहीं जानते जब मैं आकर पहचान दू तब मुझे जाने मैं अपना और सुरुस्टी के आदी मध्य अंत का परिचय संगम युग पर एक ही बार आकर देता हूँ कल्प बाद फिर से आता हूँ तुमको जो समझाता हूँ वह फिर प्राहलोप हो जाता है सत्युग से लेकर कल्युग अंत तक कोई भी मनुष्य मात्र मुझ परंपिता पर्मात्मा को नहीं जानते हैं ना ब्रह्मा विश्नु शंकर को जानते मुझे मनुष्य ही पुकारते हैं ब्रह्मा विश्नु शंकर थोड़े ही पुकारते हैं मनुष्य दुखी होते हैं तब पुकारते हैं सुक्षम वतन की तो बाती नहीं रूहानी बाप आकर अपने रूहानी बच्चों अर्थार्त रूहों को बैठ समझाते हैं अच्छा रूहानी बाप का नाम क्या है? बाबा जिसको कहा जाता है जरूर कुछ नाम होना चाहिए बरोबर नाम एक ही गाते हैं शिव यह नामी ग्रामी हैं परन्तु मनुष्यों ने अनेक नाम रखे हैं भक्ती मार्ग में अपनी ही बुद्धी से यह लिंग रूप बना दिया है नाम फिर भी शिव है बाप कहते हैं मैं एक बार आता हूँ आकर मुक्ती जीवन मुक्ती का वर्सा देता हूँ मनुष्य भल नाम लेते हैं मुक्ती धाम निर्वान धाम परन्तु जानते कुछ नहीं हैं ना बाप को जानते हैं ना देवताओं को यह किसको भी पता नहीं हैं बाप भारत में आकर कैसे राजधानी स्थापन करते हैं शाश्तरों में भी ऐसी कोई बात नहीं हैं परम पिता परमातमा कैसे आकर आधी सनातन देवी देवता धरम की स्थापना करते हैं ऐसे नहीं सत्युग में देवताओं को ज्ञान था जो गुम हो गया नहीं अगर देवताओं में भी यह ज्ञान होता तो चलता आता स्लामी बौधी आदी जो हैं उन्हों का ज्ञान चलता आता है सब जानते हैं यह ज्ञान प्राहलोप हो जाता है मैं जब आता हूँ तो जो आत्माई पत्तित बन राज्य गवां बैठी है उन्हों को आकर फिर पावन बनाता हूँ भारत में राज्य था फिर गवाया कैसे है वह भी किसको पता नहीं इसलिए बाप कहते हैं बच्चों की कितनी तुछ बुद्धी बन गई है मैं बच्चों को यह ज्यान दे प्रालब्द देता हूँ फिर सभी भूल जाते हैं कैसे बाप आया कैसे बच्चों को सिक्षा दी वह सब भूल जाते हैं यह भी ड्रामा में नून्ध है बच्चों को विचार सागर मंथन करने की बड़ी बुद्धी चाहिए बाप कहते हैं यह जो शाष्टर आदी तुम पढ़ते आई हो यह सत्युग त्रेता में नहीं पढ़ते थे वहाँ थे ही नहीं तुम यह नौलेज भूल जाते हो फिर गीता आदी शाष्टर कहां से आया जिन्होंने गीता सुनकर यह पद पाया है वही नहीं जानते तो और फिर कैसे जान सकते देवताईं भी जान नहीं सकते हम मनुश्य से देवता कैसे बने वह पुर्शार्थ का पार्ट ही बंद हो गया तुमारी प्रालब्द शुरू हो गई वहां यह नौलेज हो कैसे सकती बाप समझाते हैं यह नौलेज तुमको फिर से मिल रही है कल्प पहले मिसल तुमको राजियोग सिखलाए प्रालब्ध दी जाती है, फिर वहां तो दुरगती है नहीं, तो ज्ञान की बात भी नहीं उठ सकती, ज्ञान है ही सद्गती पाने के लिए वह देने वाला एक बाप है, सद्गती और दुर्गती का अक्षर यहां से निकलता है, सद्गती को भारतवासी ही पाते हैं, समझते हैं हैविनली गौड फादर ने हैविन रचा था, कब रचा, यह कुछ भी पता नहीं शाश्त्रों में लाखों वर्ष लिख दिया है, बाप कहते हैं बच्चों, तुमको फिर से नौलिज देता हूँ, फिर यह नौलिज खलास हो जाती है, तो भक्ती शुरू होती है आधा कल्प है ज्यान, आधा कल्प है भक्ती, यह भी कोई नहीं जानते हैं, सत्युग की आयूही लाखों वर्ष दे दी है, तो मालुम कैसे पड़े, पांच हजार वर्ष की बात भी भूल गए हैं, तो लाखों वर्ष की बात कैसे जान सकी, कुछ भी समशते नहीं बाप कितना सहज समझाते हैं, कल्प की आयूँ पांच हजार वर्ष है, युग ही चार है, चारों का इक्वल टाइम बारा सो पचास वर्ष है ब्रामनों का यह मिडगेड युग है, बहुत छोटा है उन चार युगों से तो बाप भिन भिन रीती से नई नई पॉइंट सहज रीती बच्चों को समझाते रहते हैं, धारणा तुमको करनी है, मेहनत तुमको करनी है ड्रामा अनुसार जो समझाता आया हूं, वह पार्ट चला आता है जो बताने का था, वही आज बता रहा हूं, इमर्ज होता रहता है तुम सुनते जाते हो, तुमको ही धारण करना और कराना है मुझे तो धारण नहीं करना है, तुमको सुनाता हूं, धारणा कराता हूं हमारी आत्मा में पार्ट है पतितों को पावन बनाने का जो कल्प पहले समझाया था, वही निकलता रहता है. मैं पहले से जानता नहीं था कि क्या सुनाऊंगा, भल इनकी सोल विचार सागर मन्थन करती हो. यह विचार सागर मन्थन कर सुनाते हैं, या बाबा सुनाते हैं, यह बड़ी गुहिया बाते हैं, इसमें ब्रेन बड़ी अच्छी चाहिए, जो सर्विस में ततपर होंगे, उनका ही विचार सागर मन्थन चलता होगा. वास्तव में कन्याईं बंधन मुक्त होती हैं, वह इस रुहानी पढ़ाई में लग जाएं, बंधन तो कोई है नहीं, कुमारियां अच्छा उठा सकती हैं, उनको है ही पढ़ना और पढ़ाना, उनको कमाई करने की दरकार नहीं हैं. कुमारी अगर अच्छी रीती से यह नौलेज समझ जाए, तो सबसे अच्छी हैं, सैंसिबल होगी तो बस इस रुहानी कमाई में लग जाएगी, कई तो शौक से लौकिक पढ़ाई पढ़ती रहती हैं, समझाया जाता है इससे कोई फाइदा नहीं. तुम यह रुहानी पढ़ाई पढ़कर सर्विस में लग जाओ, वह पढ़ाई तो कोई काम की नहीं हैं, पढ़कर चले जाते हैं ग्रस्त व्यवहार में, ग्रस्ती माताई बन जाती हैं, कन्याओं को तो इस नौलिज में लग जाना चाहिए. कदम कदम श्रीमत पर चल धारणा में लग जाना है, मम्मा शुरू से आई, और फिर इस पढ़ाई में लग गई, कितनी कुमारियां तो गुम हो गई, कुमारियों को अच्छा चांस है. श्रीमत पर चलें तो बहुत फर्स क्लास हो जाएं, यह श्रीमत है, वह भ्रम्मा की मत है, इसमें ही मौंज पढ़ते हैं, फिर भी यह बाबा का रत है न, इनसे कुछ भूल हो जाए, तुम श्रीमत पर चलते रहेंगे, तो वह आपे ही ठीक कर देंगे, श्रीमत मिलेगी भ सदेव समझना चाहिए, श्रीमत मिलती है, फिर कुछ भी हो, रेस्पोंसिबल खुद है, इनसे कुछ हो जाता है, बाबा कहते हैं, मैं रेस्पोंसिबल हूँ, ड्रामा में यह राज नुन्धा हुआ है, इनको भी सुधार सकते हैं, फिर भी बाप है न, बाप दादा दोनो इकठे हैं, तो मौझ पढ़ते हैं, पता नहीं शिर बाबा कहते हैं, वा भ्रमा कहते हैं, अगर समझें शिर बाबा ही मत देते हैं, तो कभी भी हिले नहीं, शिर बाबा जो समझाते हैं, सो राइठ ही है, तुम कहते हो बाबा, आप ही हमारी बाप टीचर गुरू हो, तो श कहे उस पर चलो, हमेशा समझो, शिव बाबा कहते हैं, वह है कल्यान कारी, इनकी responsibility भी उन पर है, उनका रत है न, मूझते क्यों हो, पता नहीं, यह ब्रह्मा की राय है, या शिव की, तुम क्यों नहीं समझते हो, शिव बाबा ही समझाते हैं, शिरीमत जो कहे सो करते रहो, दूसरे की मत पर तुम आते ही क्यों हो, शिरीमत पर चलने से कभी जुटका नहीं आएगा, परन तु चल नहीं सकते, मूझ पढ़ते हैं, बाबा कहते हैं, तुम शिरीमत पर निश्चे रखो, तो मैं responsible हूँ, तुम निश्चे ही नहीं रखते हो तो फिर मैं भी responsible नहीं, हमेशा समझो शिरीमत पर चलना ही है, वह जो कहे चाहें प्यार करो, चाहें मारो, यह उनके लिए गायन है, इसमें लात आदी मारने की तो बात नहीं है, परन तु किसको निश्चे बैठना ही बड़ा मुश्किल है, निश्चे पूरा बैठ जाए, तो करमतीत अवस्था हो जाए, लेकिन वह अवस्था आने में भी टाइम चाहिए, वह होगी अंत में, इसमें निश्चे बड़ा अडोल चाहिए, शिव बाबा से तो कभी कोई भूल हो ना सके, इनसे हो सकती है, यह दोनों हैं इकठे, परन्तु तुमको निश्चे भी रखना है, शिव बाबा समझाते हैं, उस पर हमको चलना पड़े, तो बाबा की श्रीमत समझ कर चलते चलो, तो उल्टा भी सुल्टा हो जाएगा, कहां मिस अंडरस्टेंडिंग भी हो जाती है, शिव बाबा और भ्रमा बाबा की मुरली को भी बड़ा अच्छी रीती समझना है, बाबा ने कहा वा इसने कहा, ऐसे नहीं कि भ्रमा बोलते ही नहीं है, परन्तु बाबा ने समझाया है, अच्छा समझो यह ब्रमा कुछ नहीं जानते हैं, शिव बाबा ही सब कुछ सुनाते हैं, शिव बाबा के रत को स्नान कराता हू शुव बाबा के भंडारे की सर्विस करता हूँ यह याद रहे तो भी बहुत अच्छा है शुव बाबा की याद में रहते कुछ भी करें तो बहुतों से तीखे जा सकते हैं मुख्य बात है ही शुव बाबा के याद की अल्फ और बे बाकी है डीचेल बाप जो समझाते हैं उस पर अटेंशन देना है बाप ही पतित पावन ज्यान का सागर है न वही पतित शुद्रों को आकर भ्रामन बनाते हैं ब्रामनों को ही पावन बनाते हैं शुद्रों को पावन नहीं बनाते यह सब बातें कोई भागवत आदी में नहीं है थोड़े थोड़े अक्षर हैं, मनुश्यों को तो यह भी पता नहीं है कि राधे क्रेश्न ही लक्षमी नारायन है मौझ जाते हैं, देवताएं तो हैं ही सूर्य वंशी चंद्रवंशी, लक्षमी नारायन की डिनिस्टी, सीता राम की डिनिस्टी बाप कहते हैं, भारत वासी, सुईट चिल्डरन याद करो, लाखों वर्ष की तो बाती नहीं है कल की बात है, तुमको राजय दिया था, इतना अकिचार अथा धन दौलत दिया बाप ने सारे विश्व का तुमको मालिक बनाया, और कोई खंड थे नहीं फिर तुमको क्या हुआ, विद्वान, आचारिय, पंडित, कोई भी इन बातों को नहीं जानते बाप ही कहते हैं, अरे भारत वासीयों, तुमको राजय भागय दिया था न तुम भी कहिंगे शिव बाबा कहते हैं, इतना तुमको धन दिया, फिर तुमने कहां गवा दिया बाप का वर्सा कितना जबर्दस्त है, बाप ही पूछते हैं न, वा बाप चला जाता है तो मित्र संबंधी पूछते हैं बाप ने तुमको इतने पैसे दिये सब कहां गवाई, यह तो बेहद का बाप है बाप ने कोड़ी से हीरे जैसा बनाया, इतना राज्य दिया, फिर पैसा कहां गया तुम क्या जबाब देंगे, किसको भी समझ में नहीं आता है, तुम समझते हो, बाबा पूछते ठीक हैं, इतने कंगाल कैसे बने हो पहले सबकुछ सतो प्रधान था, फिर कला कम होती गई, तो सबकुछ कम होता गया सत्युग में तो सतो प्रधान थे, लक्षमी नारायन का राज्य था, राधे क्रिश्न से लक्षमी नारायन का नाम चास्ती है उन्हों की कोई ग्लानी नहीं लिखी है, और सबके लिए निंदा लिखी है, लक्षमी नारायन के राज्य में कोई दैत्य आदी नहीं बताते हैं, तो यह बातें समझने की हैं बाबा ज्यान धन से जोली भर रहे हैं, बाब कहते हैं बच्चे इस माया से खबरदार रहो अच्छा, मीठे मीठे, सिकीलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाब की, रुहानी बच्चों को नमस्ती धार्णा के लिए मुख्य सार पहला, सैंसिबल बन सच्ची सेवा में लग जाना है जवाबदार एक बाब है, इसी लिए श्रीमत में संशय नहीं उठाना है निश्चे में अडोल रहना है दूसरा, विचार सागर मन्थन कर बाब की हर समझानी पर अटेंशन देना है स्वयम ज्ञान को धारण कर दूसरों को सुनाना है वर्दान अपने पृत्यक्ष प्रमान द्वारा बाब को पृत्यक्ष करने वाले स्रेष्ठ तकदीरवान भव कोई भी बात को स्पष्ट करने के लिए अनेक प्रकार के प्रमान दिये जाते हैं लेकिन सबसे स्रेष्ठ प्रमान पृत्यक्ष प्रमान है पृत्यक्ष प्रमान अर्थार्थ जो हो जिसके हो उसकी स्मृति में रहना जो बच्चे अपने यथार्थ वा अनादी स्वरूप में इस्थित रहते हैं वही बाप को पृत्यक्ष करने के निमित हैं उनके भाग्य को देख कर भाग्य बनाने वाले की याद स्वतह आती है स्लोगन अपने रहम की द्रिस्टी से हर आत्मा को परिवर्तन करने वाले ही पुन्य आत्मा है ओम शांती तो वाच पीस अफ मैंड चैनल वीडियोस अन यूट्यूब सब्सक्राइब उन यूट्यूब डॉट कॉम स्लैश तीवी पीस अफ मैंड जस्ट अ क्लिक पर आपीस्फल लाइ